राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी के एनडीए में शामिल होने और भाजपा के साथ चुनाव लड़ने की अटकलों के साथ जाटलैंड में भारतीय जनता पार्टी के जाट नेताओं की बेचैनी बढ़ने लगी है। अगर जयंत चौधरी भाजपा के साथ चुनाव लड़े तो भाजपा के कई जाट नेताओं की कुर्सी खतरे में हो सकती है। दरअसल जयंत चौधरी के भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की अटकलें काफ़ी समय से चल रही हैं। ऐसे में बताया यह भी जाता है कि भाजपा के जाट नेता नहीं चाहते कि जयंत चौधरी भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ें। ऐसे में जयंत चौधरी के एनडीए में शामिल होने की अटकलों का बाज़ार काफ़ी समय से गर्म है। लेकिन बताया यह भी जा रहा है कि कभी भी इस डील की घोषणा हो सकती है।
आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी के भारतीय जनता पार्टी के साथ लोकसभा के चुनाव लड़ने की चर्चाओं के साथ जाट बेल्ट में भारतीय जनता पार्टी के जाट नेताओं में भी हलचल शुरू हो गई है। हलचल इस बात को लेकर शुरू हुई है कि अगर जयंत चौधरी भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ेंगे तो क्या उनकी कुर्सी खतरे में पड़ेगी? क्योंकि सवाल इस बात का है कि पहले से भी कई जाट कद्दावर नेता भारतीय जनता पार्टी में हैं। अगर जयंत चौधरी भाजपा के साथ आते हैं तो फिर उन्हें ये लग रहा है कि कहीं उनकी कुर्सी खतरे में ना हो। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कई ऐसे जाट नेता हैं भारतीय जनता पार्टी में जो नहीं चाहते हैं कि जयंत चौधरी भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ें या भारतीय जनता पार्टी में शामिल हैं हों, क्योंकि उन्हें अपनी राजनीतिक अस्तित्व का भी खतरा लग रहा है। अगर जयंत भाजपा के साथ आते हैं तो जयंत प्रभावी तौर पर जाट लैंड में वो अपना नेतृत्व करेंगे। ऐसे में जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं उनका नेतृत्व जाट लैंड में कमजोर हो सकता है। तो इसे लेकर भी कयास लगाए जा रहे हैं कि जयंत चौधरी अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ आते हैं तो जाट बेल्ट में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में एक हलचल सी पैदा जरूर होगी।
दरअसल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाटलैंड को राष्ट्रीय लोकदल के लिए काफ़ी मज़बूत माना जाता है। भारतीय जनता पार्टी के कई कद्दावर नेताओं की राजनीति भी जाटलैंड से ही प्रभावित होती है। जयंत चौधरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को सीधे टक्कर देते हैं। ऐसे में जयंत अगर भाजपा के साथ रहते हैं तो भाजपा के जाट नेताओं का वजूद प्रभावित होगा।
आरएलडी की।
देखिए, ये चुनावी वर्ष है और सारी पार्टियाँ हमें ऑफर कर रही हैं क्योंकि हमारा एक राजनीतिक वजूद है, हमारे नौ विधायक हैं, तो निश्चित रूप से बहुत सारी पार्टी हमसे गठबंधन के लिए आतुर है, तो बातचीत चल रही है।
सपा पार्टी कहना है कि आरएलडी उनके साथ है।
देखिए, वो कौन होते हैं इस बात को कहने वाले कि आ, क्योंकि ये ये तो हमारी पार्टी का अपना वजूद है, हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व कहेगा कि हम किसके साथ हैं।
भाजपा से क्या बातचीत चल रही है इस तरीके की सीटों को लेकर?
देखिए, भाजपा के लोगों के द्वारा तो पिछली बार भी ऑफर किया गया था, इस बार भी किया गया है, लेकिन वो चार सीट की बात कर रहे हैं, लेकिन हमने बारह लोकसभा सीटों पर तैयारी की है, तो इस बात का निर्णय तो हम लेंगे कि हम किसके साथ गठबंधन में चुनाव लड़ेंगे।
मान सकते हैं कि आने वाले समय में आरजेडी बीजेपी के साथ दिखेगी।
आ देखिए, ऐसा है जो जनता के और किसानों के हित के लिए जो भी पार्टी हमारी मांगों पर सहमत होगी, हम उसके साथ चुनाव लड़ेंगे।
किस तरीके क्या मांगे आपकी सीटों को लेकर?
आ देखिए, हमारी तो यही है कि जो हमारा वजूद है और जिनके लिए हमने संघर्ष किया है, चाहे वो कामगार लोग हों, चाहे जो हमारे युवा लोग हैं, हमारे जो बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जिनको लेकर हमने अपना पार्टी का जो घोषणा पत्र जारी किया था और जो भी हमारी उन मांगों पर सहमत होगा, हम उनके साथ चुनाव में इस बार लड़ेंगे।
दरअसल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट बेल्ट करीब फतेहपुर सीकरी से और सहारनपुर तक मानी जाती है। ऐसे में जो आरएलडी है वो इसी जाट बेल्ट में मजबूत मानी जाती है, लेकिन पिछले दो लोकसभा चुनावों में आरएलडी की एक भी सीट नहीं आई है। इसे लेकर भी इस बार अब ये लगाया जा रहा है कि जयंत इस अपने वजूद को कायम करने के लिए भी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं। अखिलेश से उनकी दूरियां बढ़ रही हैं। ऐसे में सवाल ये है कि जाट बेल्ट में अगर जयंत चौधरी भाजपा की तरफ से नेतृत्व करते हैं तो क्या भाजपा जो नेता हैं जाट बेल्ट में, उनका भविष्य क्या होगा, उनकी क्या रणनीति रहेगी, ये भी आने वाला भविष्य बता पाएगा। लेकिन हम आपको बता दें कि जिस तरीके से 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले भारतीय जनता पार्टी जयंत चौधरी को अपने खेमे में लाने की कोशिश कर रही है, उससे राजनीतिक गतिविधियां और हलचल तेज हो गई हैं। न्यूज़ का पर्सन संतोष कुमार के साथ गोविंद भारद्वाज।